कि मेरे प्यारे देश्फासियों नमस्कार पिछले दिनों जिस बात ने हम सब का ध्यान आकरशित किया वह है चीता चीतों पर बात करने के लिए डेर सारे मेसेज़ आये हैं वह चाहे उत्तरकदेश के अरुनकुमार गुपता जी हो एफिर तेलंगना के एन रामचंदरन रगुराम जी गुजरात के राजन जी हो एफिर दिल्ली के सुब्रत जी देश के कोने कोने से लोगों ने भारत म हैं चीतों के लोटने पर खुशियां जताई है 130 करोड भारत माजी खुश है घर्व से भरे है यह है भारत का प्रकृति प्रेव इस बारे में लोगों का एक कॉमन सवाल यही है कि मुदी जी हमें चीतों को देखने का अवसर कब मिलेगा साथियों एक टास्क फोर्स बनी है यह टास्क फोर्स चीतों की मॉनिटरिंग करेगी और यह देखेगी कि यहां के माहोल में वो कितने घुल मिल पाए हैं इसी आधार पर कुछ महिने बाद कोई निर्णे लिया जाएगा और तब आप चीतों को देख पाएंगे लेकिन तब तक मैं है आप सब को कुछ कुछ काम सौप रहा हूं इसके लिए माय गौग के प्लेट्फॉर्म पर एक कॉंपटिशन आउजित किया जाएगा जिसमें लोगों से मैं कुछ चीजें शेयर करने का आग्रह करता हूं चीतों को लेकर जो हम अभ्यान चला रहे हैं आखिर उस अभ्यान का नाम क्या होना चाहिए कि हम इन सभी चीतों के नामकरण के बारे में भी सोच सकते हैं कि इन वैसे हरे को किस नाम से बुलाया जाए वैसे ये नामकरण अगर ट्रेडिश्टन हो तो काफी अच्छा क्योंकि अपने समाज और संस्कृती प्रंपरा और विरासत से जोड़ी हुई कोई भी चीज हमें सहज ही अपनी और आकर्षित करती है यही नहीं आप ये भी बताएं आखिर इंसानों को एनिमल्स के साथ कैसे बिहेव करना शोईए हमारी fundamental duties में भी तो respect for animals पर जोड़ दिया गया है मेरी आप सभी से अपील हैं कि आप इस competition में जरूर भाग लीजिए क्या पता इनाम स्वरू चीते देखने का पहला आउसर आपको ही मिल जाए मेरे प्यारे देश स्वासियों आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानवताबादी चिंतक और महान सपूद दिन दयाल उपायता है जी का जन्मदिन मनाये जाता है किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशित करते हैं दिन दयाल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उथल पोथल को देखा था वो विचार धारों के संगर्सों के साक्षी बने थे इसलिए उन्होंने एकात्म मानोव दर्शन और अंत्योदय का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था दिन दायल जी का एकात्म मानोव दर्शन एक ऐसा विचार है जो विचार धारा के नाम पर द्वंत और दुराग्रत से मुक्ति दिलाता है उन्होंने मानोव मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्शन को फिर से दुनिया के सामने रखा हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्मबत सर्वभूत एशु अर्था हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा व्यहवार करे आधुनिक सामाजिक और राजलेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्शन कैसे दुनिया का मार्दर्शन कर सकता है ये दिन्दैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आधादी के बाँ देश में जो हीन भावना थी उससे आधादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया वो कहते भी थे हमारी आधादी तभी सार्थक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृति और पहचान की अभिवक्ति करें इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था दिन दयाल उपादिया जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान परमोचूद व्यक्ति होता है आज हादिक अम्रित-कालम हम दिन दयाल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतराही आगे लेकर जाने की हम सबको प्रेला मिलेगी मेरे प्यारे देश्वासियों आज से तीन दिन बात यानि 28 सितंबर को अमरित महोत्षव का एक विशेश दिन आ रहा है इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सहींजी की जैनती मनाएंगे बगत सहींजी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रद्धानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तै किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सहींजी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बद बढ़ाई देता हूँ साथियों हम अपने स्वतंतरता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाएं यही उनके प्रति हमारी सरद्धान्जली होती है शहीदों के समारक उनके नाम पर स्थानों और सोंस्थानों के नाम हमें कर्टवे के लिए प्रेणा देते हैं अब एक कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तवे पत पर नेता जी सुभा चंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरीए भी ऐसा ही एक प्रयास किया है और अब सहीद बगत्सी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतंत्रता सेनानियों से जुड़े विशेस अवसरों पर सेलिब्रेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करें वैसे मेरे प्यारे देश फास्यों आप सभी के पास 28 सितंबर को सेलिब्रेट करने की एक और वज़े भी है जानते हैं क्या है मैं जर्फ दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा यह दो शब्द है सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूरे मनोयोग से सलिब्रेट करें अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करें मेरे पैरे देशवासियों कहते हैं जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथ्यों को भी देखते हैं जो किसी ना किसी सारिजिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो यहां तो सुन नहीं पाते या बोलकर अपनी बात नहीं रख बाते ऐसे साथ्यों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंगवेज लेकिन भारत में बरसों से एक बड़ी दिकत यह थी कि साइन लेंगवेज के लिए कोई सपस्ट हावभाव ताय नहीं थे स्टेंडर्स नहीं थे इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इंडियन साइन लेंग्वेज रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना हुई थी मुझे खुशी है कि इस हुंस्थान अब तक 10,000 वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्षनेरी तयार कर चुका है दो दिन पहले यानि 23 सितंबर को साइन लेंग्वेज डे पर कई स्कुली पारक्रमों को भी साइन लेंग्वेज में लॉंच किया गया है साइन लेंग्वेज के 23 स्टांडर को बनाये रखने के लिए राष्ट्रिय शिक्षान निती में भी काफी बल दिया गया है साइन लेंग्वेज जो डिक्षनेरी बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है यूटूब पर कई लोगों ने कई संस्थानों ने इंडियन साइन लेंग्वेज में अपने चैनल शुरू कर दिये हैं यानि साथ आठ साल पहले साइन लेंग्वेज को लेकर जो अभियान देश में प्रारंभ हुआ था अब उसका लहाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है हर्याना के रहने वाली पूजा जी तो इंडियन साइन लेंग्वेज से बहुत खुश है पहले वो अपने बेटे से ही समबाद नहीं कर पाती थी लेकिन 2018 में साइन लेंग्वेज की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है पूजा जी के बेटे ने भी sign language सीखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीत कर भी दिखा दिया इसी तरह टिंका जी की 6 साल की एक बिटिया है जो सुन नहीं पाती है टिंका जी ने अपनी बेटी को sign language का कोर्स कराया था लेकिन उन्हें खुद sign language नहीं आती थी इस वजह से वो अपनी बच्ची से communicate नहीं कर पाती थी अब टिंका जीने भी sign language की ठेनी ली है और दोनों मा बेटी अब आपस में खूब बाते किया करती है इन प्रयासों का बहुत बड़ा राब किरला की मंजुजी को भी हुआ है मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है इतना ही नहीं है उनकी परेंट की जीवन में भी यह स्थिती रही है ऐसे मैं sign language ही पूरे परिवार के लिए समवा का जरिया बनी है अब तो मंजुजी खुद ही sign language की teacher बनने का भी फैसला दे लिया है साथियों मैं इसके बारे में मन की बात में इसली भी चर्चा कर रहा हूं ताकि इंजियन sign language को लेकर awareness बढ़े इससे हम अपने दिव्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे भावय और बहनों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हेम कोष की एक copy भी मिली है हेम कोष असमिया भाषा की सबसे पुरानी dictionary में से एक है यह 19 वी सतावदी में तयार की गई थी इसका संपादन प्रख्याद भाषाविद हेम चंद्रब बरवाजी ने किया था हेम कोष का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकाशिर होनी जा रहा है इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है मैं इस सम्वेदन चिल प्रयास की बहुत सराना करता हूँ इस तरह के हर प्रयास दिव्यां साथियों क काउशल और सामर्थ बदाने में बहुत मदद करते हैं आज भारत पारा स्पोर्ट्स में भी सफलता के परचम लहरा रहा है हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसके साक्षी रहे हैं आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमीनी स्थर पर भ बहुत बल मिलता है मेरे प्यारे देश साथियों मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मुलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे में मैं मन की बात के सभी स्रोताओं को जरूर बताना चाहता हूं साथियों अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो किवर तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सरजरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के भावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताई किया कि अन्वी की दुसरों पन दिरफ़ता को कम कैसे करेंगे उन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाएना जूते के फिते कैसे बांदा कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 चीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है कौन सी अच्छी आधत होती है इस सब कुछ बहुत धैरिये के साथ उन्होंने अन्वी को सिखाने की कोशिश की बिटिया अन्वी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ति दिखाई अपनी प्रतिभा दिखाई उससे उसके माता पिथा को भी भावत होस्ला मिला उन्होंने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया मुसीबत इतनी गंभीर थी कि अन्वी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी ऐसी परिस्तिती में उनके माता पिथा जिने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोच के पास गई तो वे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मासुम बच्ची योग कर पाएगी लेकिन कोच को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अन्वी किस मिट्टी की बनी है वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है अन्वी आजदेश भर के competition में हिस्सा लेती है और मेडल जितती है योग ने अन्वी को नया जीवन दे दिया अन्वी ने योग को आतमसाप कर जीवन को आतमसाप किया अन्वी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अन्वी के जीवन में अद्भूत बरलाव देखने को मिला है, अब उसका सेल्फ कॉन्फरिणस गजब का हो गया है, योग से अन्वी की फिजिकल हेल्थ में भी सुधार हुआ है और दवाओं की जरूरत भी कम होती चली मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौजूद मन की बात के सुरोता अन्वी को योग से हुए लाप का वज्ञानिक अध्यान कर सके, मुझे लगता है कि अन्वी एक बढ़िया केस्टरी है, जो योग के सामर्थ को जाचना परक्षना चाहते हैं, ऐसे वज्ञानिकों ने आगे आकर के अन्वी की इस सफ़ता पर अध्यान करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए, ऐसी कोई भी रिसर्च, दुनिया भर में दाउन सिंड्रॉम से पीडि बच्चों की बहुत मदद कर सकती हैं, दुनिया अब इस बाद को स्विकार कर चुकी है कि फिजिकल और मेंटल वेलनेस के लिए योग बहुत जादा कारगर है, विशेशकर डायबिटीज और ब्लड प्रिसर से जूड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती हैं, योगी की ऐसी ही शक्ति को देखते हुए, 21 जून को सयुक्त राष्ट ने अंतराष्ट इसे योग दिवस्त मनाना ताइक किया हुआ है, अब युनाइटेड नेशन, सयुक्त राष्ट ने भारत के एक और प्रियास को रेक्रिनाइज किया है, उससे सम्मानित किया है, ये प्रियास है, वर 2017 में शुरू किया गया, इंडिया हाइपर्टेंशन कंट्रोल इसके तहट ब्लड प्रिशर की मुश्किलों से जूज रहें लाखों लोगों का इलाज सरकारी सेवा केंद्रों में किया जा रहा है, जिस तरह इस इनिशेटिव ने अंतराष्टिय समस्ताओं का ध्यान अपनी और खीचा है, वो अभुत्पुर्वा है, ये हम सब के लिए उत्सा बढ़ने वाली बात है कि जिन लोगों का उपचार हुआ है, उनमें से करीब आधे का ब्लड प्रेशर कंट्रोल में है, मैं इस इनिशेटिव के लिए काम करने वाले उन सभी लोगों को बहुत-बहुत बदाई देता हूं, जिनों ने अपने अथर परिश्रम से इस सफल बनाया, साथियों, मानव जीवन की विकास यात्रा निरंतर पानी से जुड़ी हुई है, चाहे वो समंदर हो, नदी हो या तालाब, भारत का भी सहुभागे हैं कि करीब साड़े साथ हजार किलोमेटर से अधिक लंबी कोस्ट लाइन के कारण, हमारा समुद्र से नाता अतूट रहा है, यह तटिये सिमा कई राज्यों और विपों से होकर गुजरती है, भारत के अलग-लग समुदायों और विविदिताओं से भरी संस्कृति को यहां फलते फुलते देखा जा सकता है, इतना ही नहीं, इन तटिये इलाकों का खानपान लोगों को खुब करता है, लेकिन इन मजेदार बातों के साथ ही एक दूखत पहलू भी है, हमारी ततिये क्षित्र परियावरन से जुड़ी कई चुरोतियों का सामना कर रहे हैं, क्राइमेट चेंज, मरीन एकोसिस्टिम के लिए बड़ा खत्रा बना हुआ है, तो दूसरी और हमारे के लिए गंभीर और निरंतर प्रयास करें, यहां में देश के ततिये खित्रों में कोस्टल क्रिनिंग की एक कोशिश स्वच्छ सागर, सुरक्षित सागर, इसके बारे में बात करना चाहूंगा, पाज जुलाई को शुरू हुआ यह अभ्यान, बीते 17 सितंबर को विश्व कर्मा ज्यंति के दिन संपन हुआ, इसी दिन कोस्टल क्रिनप देवी था, आधाधि के अमरत महुत्सों में शुरू हुई, यह महीम, 45 दिनों तक चली, इसमें जन भागीदारी देखते ही बन रही थी, इस प्रयास के दोरान, पूरे धाई महिने तक सफाई के अनेक कारकम देखने को मिले, गोवा में एक लंबी हुमन चेन बनाई गई, काकी नाड़ा में गणपती विसरजन के दोरान, लोगों को प्लास्टिक से होने वाले नुकसान के बारे में बताया गया, एनसेस के लगबग, पांच हजार युवा साथ्यों ने तो, तीस टंद से अधिक प परिवार और आसपास के लोगों को भी स्वच्छ सागर और सुरस्चित सागर के लिए प्रेरीद करेंगे, मैं उन सभी लोगों को बढ़ाई देना चाहूंगा, जिन्हों ने इस अभ्यान में हिस्सा लिया, इलेक्टेड ओफिशल्स, खासकर सहरों के मेयर और गाओं के सरपंचों से, जब मैं समबात करता हूँ, तो यह आगरत जरूर करता हूँ कि स्वच्छता जैसे प्रेहासों में लोकल कॉम्यूनिटीज और लोकल और्गनाशन्स को शामील करें, इनोवेटिव तरीके अपना बैंगलूरू में एक टीम है, यूथ फर परिवर्तक, पिछले आंट सालों से यह टीम, स्वच्छता और दूसरी सामुदाई गतिविद्यों को लेकर काम कर रही है, उनका मोटो बिलकुल क्लियर है, स्टॉप कंप्लैनिंग, स्टार्ट एक्टिंग, इस टीम ने अब तक शहर भर की 370 से जादा जगहों का सौंदरी करण किया है, हर स्थान पर यूथ फर परिवर्तन के अभ्यान ने 100 से 1500 नागरिक को जोड़ा है, प्रतेग रविवार को यह कारकम सुबसुरू होता है, और देवारों पर पेंटिंग और आर्टिस्टिक स्कैचिज बनाने का काम भी होता है, कई जगहों पर तो आप प्रसिद्ध व्यक्तियों के स्कैचिज और उनके इंस्पिरेशनल कोर्स भी देख सकते हैं, बैंगलोरू के यूथ पर परिवर्तन के प्रहासों के बाद, मैं शहर के सवंदरी करण से भी जुड़ा है, इस मुहीम की खास बात यह भी है, कि इसमें लोहे का स्क्रैप, प्लास्टिक बेस्ट, पुराने टायर और ड्रम जैसी बेकार हो चुकी चीजों का प्रयोग किया जाता है, कम खर्चे में सार्वजनिक स्थलों का सवंदरी करण कै जैसे हो, यह अभियान इसकी भी एक मिशाल है, इस अभियान से जुड़े सभी लोगों की मैं रदय से सरहना करता हूँ, मेरे प्यारे देश वास्यों, इस समय देश में चारों और उत्सव की रोनक है, कल नवरात्री का पहला दीन है, इसमें हम देवी के पहले स्वरूप म माशाइल पूत्री के उपासना करेंगे, यहां से नव दिनों का नियम, सहियम और उपास, फिर विजया दस्मे का पर्व भी होगा, यानि एक तरह से देखें तो हम पाएंगे, कि हमारे पर्वों में आस्ताव और आध्यात्विक्ता के साथ साथ, कितना घहरा संदेश भी लक्ष को प्राप्त करने का मार्ग होता है, दसरे के बाद धंतेरस और दिवाली का भी परवाने वाला है, साथियों, बीते वर्सों से हमारे त्योहरों के साथ, देश का एक नया संकल्प भी जुड़ गया है, आप सब जानते हैं, यह संकल्प है, वोकल फर लोकल का, अब ह शामिल करते हैं, आने वाले दो अक्तूबर को बापू की जनती के मोके पर हमेशा भ्यान को और तेश करने का संकल्प लेना है, खादी, हैंडलूम, हैंडिकाप, यह सारे प्रोड़क के साथ साथ, लोकल सामान जरूर खर दें, आखिर इस त्योहार का सही आनन भी तब है, जब हर कोई इस त्योहार का हिस्सा बने हैं, इसलिए स्थानिय प्रोड़क के काम से जुड़े लोगों को हमें सपोर्ट भी करना है, एक अच्छा तरीका यह हैं कि त्योहार के समय हम जो भी गिफ्ट करें, उसमें इस प्रकार के प्रोड़क को शामिल करें, इस समय यह आज्ञादी के अमरित महोसव के दोरान हम आत्म निर्फर भारत का भी लक्ष लेकर चल रहा है जो सही मायने में आज्ञादी के दिवानों को एक सच्ची स्रद्धान्जली होगी इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि इस बार खादी, हैंड्लूम या हैंडिक्राफ इस प्रोड़क को खरिदने के आप सारे रिकॉर्ड तोड़ दे हमने देखा है त्योहारों पर पैकिंग और पैकेजिंग के लिए पॉलिथिन ब्हाश का भी बहुत इस्तिमाल होता रहा है स्वर्चता के परवों पर पॉलिथिनका नुक्सान का रक कच्रा यह भी हमारे परवों की भावना के खिलाव है इसलिए हम स्थानिय तर पर बने हुए नौन प्लास्टिक बैक्ष का ही इस्तिमाल करें हमारे हां जूट के सूट के केले के ऐसे कितने ही पार्मपारिक बैक का चलन एक बार फिर से बढ़ रहा है यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम त्योहारों के अवसर पर इनको बढ़ावा दे और करियावरत के स्वास का भी ख्याल रखें मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है परहित शरीष धर्म नहीं भाई यानि दूसरों का हीद करने के समान दूसरों की सेवा करने उपकार करने के समान कोई और धर्म नहीं है पिछले दिनों देश में समा सेवा की इसी भावना की एक और जड़क देखने को मिली आपने भी देखा होगा कि लोग आके आकर किसी ना किसी टीबी से पीडित मरीच को गोड ले रहे हैं उसके पौश्टिक आहार का बीड़ा उठा रहे हैं दरसल ये टीबी मुक्त भारत अभ्यान का एक हिस्सा है जिसका आधार जन भागीदारी है करतव्य भावना है सही पोशन से ही सही समय पर मिली दवाईयों से टीबी का इलाज संभव है मुझे विश्वास है कि जन भागीदारी की शक्ति से वर्थ दोहजार पचीस तक भारत जरूर टीबी से मुक्त हो जाएगा साथियों केंदर सासित प्रदेश दातरा नगर हवेली और दमन दीव से भी मुझे एक ऐसा उदाहरन जानने को मिला है जो मन को छू लेता है यहां के आदिवासिक छेत्र में रहने वाली जीनूर रावतकिया जी ने लिखा है कि वहां चल रहे गाम दत्तक कारेकम के तहर मेडिकल कॉलेज के स्टूडन्स ने पचास गावों को गोद लिया है इसमें जीनुजी का गाउं भी शामिल है मेडिकल के इच्छात्रा बिमारी से बचने के लिए गाउं के लोगों को जागरुक करते हैं बिमारी में मदद भी करते हैं और सरकारी योजनाओं के बारे में भी जानकरी देते हैं परोपकार की ये भावना गाओं में रहने वालों के जीवन में नई खुश्यां लेकर आई हैं मैं इसके लिए मेडिकल कॉलेज के सभी विद्यार्फियों का अभिनादन करता हूं साथियों मन की बात में नए नए विशों की चर्चा होती रहती हैं कई बार इस कारकम के जरिये हमें कुछ पुराने विशों की गहराई में भी उतरने का मौका मिलता है पिछले महिने मन की बात में मैंने मोटे अनाच और वर्ष दोहजार तेईस को इंटरनेस्टरन मिलेटियर के तौर पर मनाने से जूरी चर्चा की थी इस विशय को लेकर लोगों में बहुत उत्सुकता है मुझे ऐसे धेरों पत्र मिले हैं जिसमें लोग बता रहे हैं कि उन्होंने कैसे मिलेट्स को अपने दैनीक भोजन का हिस्सा बनाया हुआ है कुछ लोगों ने मिलेट्स से बनने वाली पारमपारिक बेंजनों के बारे में भी बताया है एक बड़े बनलाव के संकेत है लोगों के इस उत्साव को देख कर मुझे लगता है कि हमें मिलकर एक इबुक तयार करनी चाहिए जिसमें लोग मिलेट्स से बनने वाले डिसेस और अपने अनुभवों को साजा कर सके इससे इंटरनेशनल मिलेट येर शुरू होने से पहले हमारे पास मिलेट्स को लेकर एक पब्लिक एंसाइक्लोपीडिया भी तैयार होगा और फिर इसे माई गौव पॉर्टल पर पब्लिस कर सकते हैं साथियो मन की बात मैं इस बार इतना ही लेकिन चलते चलते मैं आपको नेशनल गेम्स के बारे में भी बताना चाहता हूँ 29 सितंबर से गुजरात में नेशनल गेम्स का आयोजन हो रहा है इस बड़ाई खास मोका है क्योंकि नेशनल गेम्स का आयोजन कई साल बाद हो रहा है कोवीड महमारी के वज़र से पिछली बार के आयोजनों को रत करना पड़ा था इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले हर खिलाडी को मेरी बहुत-बहुत शुब कामना है इस दिन खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने करिए मैं उनके बीच में ही रहूंगा आप सब भी नेशनल गेम्स को जरूर फॉलो करें और अपने खिलाडियों का होसला बढ़ाएं अब मैं आज के लिए विदा लेता हूं अगले महिने मन की बात में नए विश्यों के साथ आप से फिर में आगात होगी धन्यवाद नमस्कार